सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस की अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, आज हम आपको घर के मंदिर से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लगभग सभी के घरों में पूजा घर अवश्य होता है, जहां पर वे अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे लाख पूजा करने के बाद भी हमारी मन की इच्छा पूरी नहीं हो पाती और हम लोग भगवान को दोष देते हैं। तो आपको बताना चाहेंगे कि यह दोष भगवान का नहीं बल्कि आपका है। आज हम आपको पूजा घर के बारे में अहम जानकारी देने वाले हैं। जानकार लोग बताते हैं कि हम पूजा के समय जिस आसन पर बैठते हैं उसको कभी भी हमको पैर से इधर-उधर नहीं करना चाहिए। किसी भी पूजा में कुल देवता, कुल देवी, घर के वास्तु देवता, ग्राम देवता की पूजा अवश्य करनी चाहिए। घर में या मंदिर में जब भी कोई विशेष पूजा करे तो अपने इष्ट देव के साथ ही स्वस्तिक, कलश, नवग्रह देवता, पंचलोकपाल, षोडश मातृका, सप्त मातृका का पूजन भी अनिवार्य रूप से किया जाना चाहिए। इन सभी की पूरी जानकारी किसी ब्राह्मण पंडित से प्राप्त की जा सकती है। विशेष पूजन पंडित की मदद से ही करवाने चाहिए ताकि पूजा विधिवत हो सके। पूजा स्थल की पवित्रता को बनाए रखे और भूलकर भी यहाँ पर चंपल जूता पहनकर न जाए। पूजा स्थल पर पवित्रता का पूरा ध्यान रखे। चप्पल पहनकर कोई मंदिर तक नहीं जाना चाहिए। चमड़े का बेल्ट या पर्स अपने पास रखकर पूजा ना करे। पूजा स्थान पर कचरा इत्यादि जमा न होने दे। पूजा घर में दीपक को हमेशा भगवान के सामने ही रखना चाहिए। घी के दीपक के लिए सफेद रुई की बाती का उपयोग किया जाना चाहिए, जबकि तेल के दीपक के लिए लाल धागे की बाती श्रेष्ठ बताई गई है। सूर्यदेव, गणेश, दुर्गा, शिव और विष्णु ये पंचदेव कहलाते हैं। इनकी पूजा सभी कार्यों में अनिवार्य रूप से की जानी चाहिए। दोस्तों, ये थे पूजा के कुछ जरूरी नियम जिसे आप ध्यान रखेंगे तो आपको पूजा का फल अवश्य मिलेगा।